Hello class tenth, this is your next topic that's name searching. आज हम सर्चिंग के बारे में पढ़ें कि सर्चिंग क्या होता है। ठीक है, प्रीवियस असाइनमेंट में हमने पढ़ा था कि सॉर्टिंग क्या होता है, तो बबल सॉर्टिंग आपने पढ़ा था, इसमें पढ़ेंगे सर्चिंग क्या होता है। Searching is the process in which we try to find an element. Searching एक प्रोसेस है जिसमें हम ये ढूँढने की कोशिश करेंगे, एलिमेंट को ढूँढने की कोशिश करेंगे कि एरे में एलिमेंट वो है कि नहीं। ठीक है, जो एलिमेंट हमने उसमें फीड किया है वो एलिमेंट हम फाइंड करेंगे वो एलिमेंट है कि नहीं यूज़र के द्वारा। It tell us whether a particular element exist in a array और नॉट। ये हमें ये बताता है कि अगर एलिमेंट एरे में है या नहीं, ये हमको ये बताता है कि एलिमेंट एरे में है या नहीं है। There are two types of method searching. Search करने के दो मेथड है, ठीक है, एक लीनियर मेथड है और एक बाइनरी मेथड है। तो लीनियर मेथड को आज के हम इस असाइनमेंट में पढ़ेंगे। लीनियर क्या है? Linear search means checking whether the number is available in an array और not. Linear search वो का ये मतलब है कि हम चेक करेंगे वेदर माने या तो द नंबर इज़ अवेलेबल, कि नंबर अवेलेबल है कि नहीं, कहाँ एरे में, अगर है अवेलेबल और नहीं है, ये चीज़ हमको सर्च करना है कि एरे में नंबर अवेलेबल है कि नहीं। तो उसके लिए कुछ स्टेप हैं, आपको स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा, बहुत ध्यान से समझिएगा तभी समझ में आएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, step to perform binary search. Binary search के लिए आपको, Linear search के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तीन स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे, तीन स्टेप को ध्यान रखिएगा। Input an array from the user, user से एक एरे आपको इनपुट कराना पड़ेगा। Then input one more number, फिर एक और नंबर आपको इनपुट कराना पड़ेगा यूज़र से। ठीक है, एक बार आपने एरे में नंबर इनपुट कराया, एक बार अलग से एक नंबर इनपुट कराना पड़ेगा यूज़र से। फिर क्या करना पड़ेगा, check the number entered in step B. फिर आपको ये चेक करना पड़ेगा कि स्टेप बी में ये चेक करना पड़ेगा कि नंबर वो अवेलेबल है कि नहीं। जो स्टेप बी में नंबर आपने अवेलेबल, जो स्टेप बी में आपने नंबर इंटर कराया है वो आपको चेक करना पड़ेगा कि वो है कि नहीं ए वाले में। तो ये चीज़ आपको चेक करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? एग्जाम्पल लीजिए, हम दो एग्जाम्पल से चलेंगे। पहला एग्जाम्पल देखिए, समझ रहे हैं। सबसे पहले क्या हमने एक स्टेप, ये देख, पहला वाला स्टेप को हम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, स्टेप ए, ठीक है, तीन स्टेप तक जाएँगे। एक एरे को हमने इनपुट कराया, ठीक है, एरे में नंबर इनपुट कराया, कोई भी नंबर एज्यूम कर सकते हैं आप, मैंने ये नंबर एज्यूम करा, ठीक है, जिसको ए जीरो से लेकर ए सिक्स तक ले गए, ठीक है। आगे देखिए, मैंने बताया ना तीन स्टेप है, तीसरे दूसरे स्टेप में क्या है, स्टेप बी में क्या है, इनपुट वन मोर नंबर, एक और नंबर इंटर कराना है आपको यूज़र से। मान लीजिए मैंने थर्टीन नंबर को इंटर कराया नंबर, ठीक है, यूज़र से। अब उस, उस नंबर को हम चेक करेंगे कि वो एरे में वो नंबर है कि नहीं। तो पहला वाला नंबर हमने चेक किया थर्टीन से, इस वाले नंबर को चेक किया, तो क्या दोनों मिल रहे हैं? बोथ आर नॉट सेम, मैंने लिखा है both are not same. Can we say that number is not available? क्या हम कह सकते हैं कि नंबर अवेलेबल नहीं है? नहीं, अभी हम नहीं कह सकते क्योंकि सारे नंबर हमको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। No we will check next number, तो नेक्स्ट नंबर हम चेक करेंगे थर्टीन से सिक्सटीन को, तो ये भी नंबर नहीं मिला, तो क्या अब भी हम कह सकते हैं नंबर अवेलेबल नहीं है? We will check the next number, फिर हम नेक्स्ट नंबर चेक करेंगे, अब भी हम नहीं कह सकते कि एरे में नंबर नहीं है। फिर फोर्थ वाले जैसे स्टेप में हम पहुँचेंगे तो हमको नंबर देखिए मिल गया थर्टीन थर्टीन।
तो क्या करना है हमें? When we check fourth time जब हमने फोर्थ टाइम चेक किया तो हमको ये पता चला नाउ बोथ आर सेम तो दोनों नंबर सेम मिल गए हमको। Now we can now we can say that अब हम कह सकते हैं कि नंबर जो है अवेलेबल है। ये पहली कंडीशन हो गई आपकी। स्टॉप द कंपैरिजन अब कंपैरिजन करना छोड़ देंगे, इनको कंपैरिजन नहीं करेंगे हम, यहीं तक हम रुक गए क्योंकि यहाँ पर नंबर हमको मिल गया। अब लेट्स टेक अनदर एग्जांपल दूसरा एग्जांपल हम लेते हैं। उसमें क्या करेंगे हम, देखिए एक और हमने एरे ले लिया, उसमें नंबर इनपुट कराया, ठीक है, वही सेम नंबर हमने ले लिया, ठीक है। स्टेप ए लिया हमने, यूज़र से नंबर इंटर कराया, फिर यूज़र से एक और नंबर हमने इंटर कराया जिसका नाम था ए, वन नंबर इंटर कराया। अब तीसरे स्टेप में क्या करेगा, अब हम नंबर को चेक करेंगे वो नंबर, ये नंबर जो एरे में है कि नहीं, इसको हम चेक करेंगे। अब देखिए वन को चेक किया गया ज़ीरो के साथ, तो वन को जब ज़ीरो के साथ चेक किया गया था तो बोथ आर नॉट सेम, दोनों सेम नहीं थे। तो can we say that number is not available, क्या हम कह सकते हैं नंबर अवेलेबल नहीं है? नो, अभी हम नहीं कह सकते। We will check the next number. अब जब नेक्स्ट नंबर को चेक करेंगे तो जब नेक्स्ट नंबर चेक किया गया तब भी नहीं मिला, तो क्या अभी हम कह सकते हैं can we say that number is not available? No, we will check the next number. फिर हम नेक्स्ट नंबर चेक करेंगे, ए टू वाले को चेक करेंगे, ठीक है। इसी तरह हमसे ए थ्री वाले को चेक करेंगे, फिर A four, A five, A six, सबको हमने चेक कर डाला लेकिन नंबर कहीं नहीं मिला। When we check the seven times, जब हमने सेवन टाइम्स नंबर चेक किया, now we can now we can say that, अब हम कह सकते हैं कि नंबर इज नॉट अवेलेबल। अब हम कह सकते हैं नंबर हमको नहीं मिला इसमें एरे में, क्यों? बिकॉज एरे फिनिश, क्योंकि एरे पूरा क्या हो गया, फिनिश्ड हो गया, अब हमको नंबर नहीं मिले। तो इसी तरह दो आपके केस बने, क्या केस बने? एक में नंबर आपको मिल गया और दूसरे में नंबर आपको नहीं मिला। तो उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। दो केस आपको मिले, क्या कि एक में नंबर मिला और एक में नहीं मिला। तो there are two cases when searching stop, दो केसेस होंगे जब सर्चिंग स्टॉप होगी। पहला केस क्या है? Whenever an elements is found, जब एलिमेंट्स हमको मिल गया, पहले वाले में जब एलिमेंट्स हमको मिला तो पहला केस हो गया ये। और जब एलिमेंट्स हमको नहीं मिला, सारे एलिमेंट्स चेक कर डाले तो एलिमेंट्स हमको नहीं मिला, तो दो केस बने ना आपके, इतना समझ में आया। उसके बाद और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए, जब दो केसेस बने तो कुछ दो टास्क भी आपके हुए। क्या दो टास्क हुए? कंपैरिजन हमें करना, सबसे पहले हमने क्या कंपैरिजन किया ना, सब में किसी मिला कि नहीं मिला, तो हमने कंपैरिजन किया। तो कंपैरिजन हमने कब किया? बार बार किया कंपैरिजन। तो हमने यहाँ पर लिख दिया it it's done again and again, comparison हमने बार बार किया, ठीक है। तो आपको ये पता है कि जब कोई चीज़ बार बार की जाती है तो उसको लूप में डाल दिया जाता है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया must be written inside the loop, तो इस चीज़ को हम लूप के अंदर लिखेंगे, सारी चीज़ को लूप के अंदर लिखेंगे। टास्क टू क्या हुआ आपका, प्रिंटिंग करना है। जब मिल जाएगा हमको तो उसको प्रिंट करना है। तो it is written only once, तो प्रिंटिंग को केवल हमें एक बार लिखना है। और ये लिखना क्या है, लूप के अंदर लिखना है कि बाहर लिखना है? Must be written outside the loop, तो इसको हमें क्या कहाँ लिखना है, लूप के बाहर लिखना है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ तक मैंने आपको पूरा ये रफ वर्क समझाया है। सेकेंड वीडियो में देखिए मैं आपको प्रोग्राम समझाऊंगा कि प्रोग्राम कैसे होगा। इतनी सारी चीज़ आप समझ गए ना। Okay, thank you very much. Second video मेरी देखिए, उसमें आपको मैं आपको प्रोग्राम बताऊंगा कि इसका प्रोग्राम कैसे बनेगा।